सो एग्जैक्टली acne जब आपको है तो क्या स्किन केयर आपका रहना चाहिए या क्या-क्या आपको केयर लेना चाहिए?
लाइफ टाइम में एक चीज ध्यान में रखो, लाइफ टाइम में skin care mainly depends upon three things. First is cleansing. सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि acne प्रॉपरली ट्रीट नहीं करना,
हम्म, टाइम पे नहीं कर।
टाइम पे नहीं करना, अर्ली स्टेजेस में कम नहीं, हाँ रहने दो कुछ दिन के बाद करेंगे, something like that.
Hi friends, welcome back to our channel. आज हम हमारे senior dermatologist Dr Dhananjay Chavan sir के साथ acne pigmentation के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। Acne pigmentation या acne marks एक बहुत कॉमन साइड इफेक्ट होता है या acne के बाद होने वाला एक बहुत distressing थिंग होता है patients के लिए। इसके बारे में आज डिस्कस करेंगे, हम जानेंगे इसके बारे में सब कुछ। Welcome sir.
Hello.
कितना distressing होता है ये, आपको क्या लगता है इन जनरल कितने लोगों को होता है और ये क्या एग्जैक्ट ट्रबल कॉज करता है patients को?
सी, लगभग टीनेजर में मोर देन 80-85% लोगों में acne जिंदगी में कभी ना कभी हो ही जाती है। लेकिन जिन लोगों में फैमिली हिस्ट्री है और जिन लोगों में acne होते हैं ग्रेड 1 की जगह थोड़ा सा moderate और सीवियर होते हैं, ऐसे लोगों में acne के बाद उसके marks रहने के चांसेस रहते हैं। ऐसे लोगों में ये बहुत distressing, पहले acne distressing और मार्क रहना ये तो उससे भी ज़्यादा distressing रहता है। स्पेशली यूथफुल एज में, यानी, अ, acne is, uh, mainly, uh, condition of teenagers या एडोलेसेंस, जब भी लोग खुद को अपने में से बेस्ट देखना चाहते हैं, जब confidence की बहुत ज़्यादा ज़रूरत रहती है, जब self-esteem और बहुत सारे मजा मौज करने के दिन रहते हैं, ऐसे टाइम पे acne रहे तो बहुत distressing रहता है, बहुत, अ, self-esteem जो होता है वो बहुत कम होता है।
Right, yes,
बहुत सारे पेशेंट हमारे पास आते हैं तो वो सारे पेशेंट बोलते हैं confidence कम हो रहा है, अच्छा नहीं लग रहा है, मैं, मुझे कॉलेज को जाना ही नहीं चाहता, मैं कोई फंक्शन नहीं अटेंड करता, या कभी ग्रुप फोटो में अच्छे फोटो नहीं आते। So many reasons are there. So ये बहुत distressing है, एम्बेरेसिंग है। बहुत सारे पेशेंट में ये इतना distressing रहता है कि कुछ लोगों में ड्यू टू एंजाइटी, एंजाइटी भी होती है, डिप्रेशन भी हो सकता है। और ये सफरिंग जिसको acne है, जिसको acne pigmentation है, उसको ही मालूम होता है कि कितना ये distressing है। हमें ऊपर से लगता है कि ये क्या यहाँ कुछ हो गया, marks हो गए तो कितना, but it is really distressing and, uh, पेशेंट की नींद हराम कर दिया जाता है।
तो यहाँ आपने अभी तीन चीज़ें बोली, Acne बोला, फिर Acne pigmentation बोला, और हमें पता है Acne Scars भी होते हैं। तीनों में फ़र्क क्या होता है?
से Acne ये, अ, ऑयल सिक्रेटिंग जो ग्लैंड रहती है, अ, पिंपल्स, सिबेशियस ग्लैंड रहती है पिंपल्स Acne, तो वो ओवर सिक्रीशन ऑफ ऑयल रहता है, सीबम रहता है, उसकी वजह से वहाँ अगर वो पाइलोसिबेशियस ट्रैक से बाहर यानी स्किन के पोर से वो जो सीबम बाहर आता है, ऑयल बाहर आता है, उसको अगर ऑब्स्ट्रक्शन हो गया तो कलेक्शन अंदर ही हो जाता है और Acne तैयार होती है, पिंपल्स तैयार होते हैं।
Acne या पिंपल्स,
उसमें अगर इन्फेक्शन इन्फ्लेमेशन हो गया तो पिंपल या पेनफुल, अ, लीजन होता है। वो बहुत बड़ा हो गया तो उसको Acne सिस्ट, Acne नोड्यूल ऐसे बोलते हैं। तो ये नोडुलोसिस्टिक ऐसे, अ, माइल्ड Moderate सीवियर रहते हैं, ये ड्यू टू एक्सेस ऑयल की सिक्रेशन। लेकिन जब ये Acne कम होने लगते हैं, ठीक होने लगते हैं, रिड्यूस होने लगते हैं, तो due to inflammation, due to acne melanin pigment ज़्यादा तैयार होता है। वो मेलानिन पिगमेंट ज़्यादा तैयार होने के बाद काले धब्बे पड़ जाते हैं, marks पड़ जाते हैं।
हम्म।
बहुत बार ये बच्चे होते हैं, Acne अच्छी नहीं लग रही है, कल कोई फंक्शन है और रात को ही पिंपल आ गया, तो आईने में जाके, अ, they try to squeeze it, they try to excoriate, तो उसकी वजह से काले, अ, धब्बे पड़ जाते हैं।
हम्म।
तो इट इज विशियस साइकिल। तो स्किन पे फ्लैट सरफेस पे pigmentation हो गया, मेलानिन ज़्यादा हो गया, कालापन ज़्यादा हो गया, तो उसे post acne hyper pigmentation, post acne pigmentation ऐसे बोलते हैं।
करेक्ट।
और third important thing, acne scar. Acne scar में सिर्फ pigmentation या ऐसे कुछ नहीं है, लेकिन स्ट्रक्चरल डैमेज होता है। स्किन के नीचे जो हमारा हेयर है, सेबेशियस ग्लैंड है, कोलेजन टिश्यू है, इलास्टिक टिश्यू है, लगभग नीचे की फैट टिश्यू भी, वहाँ तक सारा सब कुछ डिस्ट्रॉय हो जाता है और वहाँ स्किन पे एक पपड़ी आ जाती है और वो संकन स्कार होता है, या कोलेजन ज़्यादा तैयार हो गया तो पाँच दस टक्का लोगों में हाइपरट्रॉफिक स्कार होता है। तो ये तीनों में ये डिफरेंस है।
Okay, Acne.
root cause is Acne या पिंपल्स।
सो, uh, हम देखते हैं कि बहुत सारे लोगों को पिंपल आते हैं, बट सबको Scars या सबको वो दाग नहीं रहते।
हम्म।
तो ये ऐसे क्या-क्या चीज़ें हैं जिसकी वजह से ये pigmentation हो सकता है?
सिर्फ pigmentation या स्कारिंग ये बहुत सारा डिपेंड रहता है आपके जेनेटिक्स के ऊपर। अगर आपकी स्किन Acne का जीन है तो आपकी स्किन Acne प्रोन होती है, ऑयलीनेस ज़्यादा बनता है। आपके घर में फैमिली में Acne के स्कार पड़ने की हिस्ट्री है तो भी genetically you are prone for acne scar. Pigmentation भी वैसा है कि अगर आपके स्किन में मेलानिन पिगमेंट ज़्यादा तैयार होने का जीन है तो वो आपको pigmentation देगा। आपके पेरेंट में से कोई भी सांवले कलर का होगा या थोड़ा सा डार्क कलर का होगा तो आप में pigmentation ज़्यादा होने की संभावना है। तो scars and pigmentation depends mainly on genetics, family, but उसके साथ आपकी lifestyle क्या है, धूप से आप कितना प्रोटेक्शन करते हो, स्किन को कितना इरिटेट करते हो, कौन से प्रोडक्ट लगाते हो, एक्सकोरिएशन कितना करते हो, कितना उसको हाथ से ट्रबल करते हो, कितना इरिटेट करते हो, उससे भी स्कारिंग और pigmentation होता है।
हम्म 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 राइट।
और सब हाँ, सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि Acne प्रॉपरली ट्रीट नहीं करना,
बहुत लोग हम्म टाइम पे नहीं करते।
टाइम पे नहीं करना, अर्ली स्टेजेस में कम नहीं, हाँ रहने दो कुछ दिन के बाद करेंगे, समथिंग लाइक that. यानी अगर हम Acne प्रॉपर टाइम पे एंड एग्रेसिवली ट्रीट करें तो जरूर Acne के स्कार एंड pigmentation हम प्रिवेंट कर सकते हैं। तो प्रॉपर ट्रीटमेंट करना ये भी जरूरी है।
हम्म हम्म इम्पोर्टेंट है,
और स्किन की केयर लेना, स्किन को cleansing करना, moisturizing करना, प्रोटेक्ट करना, फिर उसको हाइड्रेट करना, यानी पानी भी बहुत पीना, नींद अच्छी होना, एक्सरसाइज करना, डाइट अच्छा रहना, ये सारी चीज़ें आपकी Acne कम करते हैं, pigmentation कम करते हैं और आपके स्कार भी कम कर सकती है।
कम करते हैं। सो, आपने अभी जो बोला कि स्किन केयर प्रैक्टिसेस जो आप फॉलो करते हैं वो भी इम्पोर्टेंट है टू डिसाइड कि आपको pigmentation होगा या नहीं होगा। सो एग्जैक्टली Acne जब आपको है तो क्या स्किन केयर आपका रहना चाहिए या क्या क्या आपको केयर लेना चाहिए?
तीन इंपॉर्टेंट स्टेप्स रहते हैं लाइफ टाइम में। एक चीज ध्यान में रखो, लाइफ टाइम में skin care mainly depends upon three things. First is cleansing, यानी मुंह धोना, रोज सुबह एक बार, रात एक बार, दो टाइम ही मुंह धोना है। उसको भी बहुत ऐसे विगरसली कभी नहीं धोना है, कभी भी स्ट्रॉन्ग सोप्स नहीं यूज करना है, क्लिनजिंग लोशन से या पानी से सिर्फ धो लो बस, दैट इज मेन इंपॉर्टेंट.
हम्म
धोने के बाद फेस वॉश करने के बाद हमें मॉइस्चराइज करना है। मॉइस्चराइज से स्किन ड्राई नहीं पड़ती, कॉम्प्रोमाइज नहीं होती। अपने अंदर के स्किन के नीचे जो पानी है, वाटर है, उसका भी लॉस नहीं होता, स्किन की इंटीग्रिटी बन जाती है। तो moisturizing भी इम्पॉर्टेंट है। और तीसरा चीज़ है, हम ट्रॉपिकल कंट्री में रहते हैं, हम एशियन पीपल है, हमारी इंडियन स्किन पिगमेंट ज़्यादा बनाती है, तो ऐसे स्किन को अगर अल्ट्रावायलेट रेज या सन एक्सपोजर ज़्यादा हो गया, हीट ज़्यादा हो गई, उसको प्रोटेक्ट नहीं किया, तो हमारे मेलानोसाइट मेलानिन पिगमेंट बनाते हैं। और धूप से बचने के लिए, अल्ट्रावायलेट रेज से बचने के लिए हमारे स्किन में मेलानिन नाम का पिगमेंट तैयार होता है, जो हर एक सेल के डीएनए को कवर करता है और कैंसर होने से या ज़्यादा नुकसान होने से या एजिंग प्रोसेस फास्ट होने से ये बचाता है, कोलेजन टिश्यू को बचाता है। तो ये बॉडी का प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म है pigmentation होना, टैनिंग होना।
सो, अभी स्किन केयर के बारे में हमने बात किया। स्किन केयर में एक और भी एक स्टेप आगे होता है जो लोग घर में ट्राई करते हैं, बहुत ऑनलाइन स्टोर से या मेडिकल से जाके वो खुद क्रीम्स लाते हैं और यूज़ करना ट्राई करते हैं ताकि जो भी marks रह गए हो या marks आए हो उनको कम करने के लिए। सो, उस केस में क्या-क्या क्रीम्स अवेलेबल है, कौन से कौन से commonly used over the counter medicine है जो लोग यूज़ कर सकते हैं acne marks reduce करने के लिए, सेफली यूज़ कर सकते हैं?
ये स्किन लाइटनिंग क्रीम रहते हैं, इनमें बहुत बार मेन इंग्रेडिएंट रहता है टायरोसिनेज इनहिबिटर जो मेडिसिन रहते हैं उसकी मात्रा बहुत कम मात्रा में वो रहते हैं। ये मेडिकली डॉक्टर यूज करते हैं, ऐसे मात्रा में नहीं रहता। लेकिन पिगमेंट तैयार होना ही कम करना है, वो मेलानिन तैयार होना टायरोसिन नाम के एंजाइम से होता है, उसको इनहिबिट करने वाले इंग्रेडिएंट्स रहते हैं, तो वो मेन रहते हैं। या ये नियासिनामाइड वगैरह जो रहता है वो क्या होता है कि पिगमेंट तैयार हो गया तो पिगमेंट का ट्रांसफर वहाँ होना वो कम करते हैं, वो नियासिनामाइड में रहता है, क्योंकि हर एक सेल में मेलानिन पिगमेंट जो तैयार हो गया मेलानोसाइट्स में वो ट्रांसफर हो जाता है।
हम्म। राइट, बराबर,
और कुछ इंग्रेडिएंट्स ऐसे रहते हैं कि जो स्किन में वो ट्रांसफर होने के बाद डेड स्किन वहाँ टू वीक्स तक रहती है, तो स्किन प्रोटेक्ट करने में, तो वो उसे जल्दी एक्सफोलिएट करे, उसमें का पिगमेंट जल्दी एक्सफोलिएट करे, इसीलिए ग्लाइकोलिक एसिड, लैक्टिक एसिड ये कंटेनिंग जो सारे क्रीम्स रहते हैं वो है।
यस, क्रीम्स,
इसमें और एक इंपॉर्टेंट है इंग्रेडिएंट, जैसे कोजिक एसिड है, एजेलिक है, then so many things are there, hydroquinone है लो पावर में, ये रेटिनॉइड, रेटिनॉइड्स तीनों जगह पे काम करता है, यानी प्रोडक्शन भी कम करता है, उसके ट्रांसफर भी रोकने का काम करता है मेलानिन पिगमेंट की या एक्सफोलिएट करने की।
हम्म। रेटिनॉइड्स भी। यस,
सो मेन इंग्रेडिएंट्स है hydroquinone and
alpha hydroxy acids और ट्रेटिनॉइड।
tretinoin, yes yes tretinoin. तो ये तीन चार इंपॉर्टेंट रहते हैं। एजेलिक एसिड जो रहता है,
इसमें से, इसमें से जो इंग्रेडिएंट्स है सेफली कौन से यूज कर सकते हैं और ध्यान किसमें रखना है?
हाइड्रोक्विनोन है, ये कभी आपने यूज नहीं करना है खुद ने, एंड ट्रेटिनोइन।
राइट,
तो ट्रेटिनोइन और हाइड्रोक्विनोन ये थोड़ा सा सबूरी से, ये डॉक्टर के prescription के सिवा नहीं मिलता। विटामिन सी रहेगा, नियासिनामाइड रहेगा, सोया रहेगा, या lactic acid containing, glycolic containing, then kojic and ये सारी चीज़ें आपको
यूज कर सकते हैं।
over the counter and इस uh, बहुत सारे मेडिसिन में, कॉस्मेस्यूटिकल्स में मिल सकते हैं।
मिल एक स्टेप हम अगर आगे जाए और देखें कि prescription ग्रेड मेडिसिन जो होते हैं, ओरल मेडिसिन, एक, एक बार आप डॉक्टर के पास जाओ और, अ, कंसल्टेशन आपका शुरू हो, तो क्या-क्या मेडिसिन हम एज डर्मेटोलॉजिस्ट प्रिस्क्राइब करते हैं patients को और किस बेसिस पे देते हैं?
सो बेसिकली सबसे इम्पोर्टेंट थिंग है acne को कंट्रोल करना। Acne कंट्रोल अगर हो गई तो इन्फ्लेमेशन कंट्रोल होता है।
राइट,
इन्फ्लेमेशन कंट्रोल हो गया तो pigmentation भी जल्दी कंट्रोल आता है, नहीं तो pigmentation होने की प्रोसेस चालू ही रहती है। डॉक्टर के पास जो medicines रहते हैं उसमें बहुत सारे इम्पॉर्टेंट जो पिगमेंट रिड्यूसिंग है उसमें हाइड्रोक्विनोन मेन है। हाइड्रोक्विनोन बहुत सारे कंट्रीज में बैन भी है क्योंकि लोग खुद लगाते हैं और उसकी वजह से वो क्रोनोसिस वगैरह बहुत साइड इफेक्ट होते हैं। लेकिन डॉक्टर की निगरानी में कुछ महीनों तक यूज किया तो इट इज सेफ, और ये अगर सूट होता है तो, तो हाइड्रोक्विनोन ही इम्पॉर्टेंट है। Acne और acne pigmentation में azelaic, azelaic acid is important.
azelaic acid,
Then doctor tyrosinase inhibitor करके कोजिक एसिड है, इवन विटामिन सी है as a antioxidant also, as a skin rejuvenation also, anti ageing also, pigment reducing also.
Right,
So ये इंपॉर्टेंट थिंग है, नियासिनामाइड, एजेलिक एसिड एंड ये सारी जो है ये इंपॉर्टेंट रहते हैं।
स्किन को एक्सफोलिएट करने वाले रेटिनॉल या रेटिनॉइड्स या एडापेलिन, ये है, ये तीनों स्टेजेस में काम करते हैं।
राइट।
पिगमेंट तैयार होना कम करते हैं, ट्रांसफर कम करते हैं, इवन, अ, पिगमेंट एक्सफोलिएशन भी करते हैं।
और एक्सफोलिएशन भी।
ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट है sun protection.
<laughs> राइट।
Sun protection नहीं है तो कितना भी पिगमेंट कम करना चालू करो, ये पिगमेंट, अ, कम वर्क नहीं होगा, क्योंकि ऊपर से सन आ गया तो बॉडी की नेचुरल टेंडेंसी है कि बॉडी को प्रोटेक्ट करना है, तो बॉडी मेलानिन पिगमेंट बनाएगी।
वर्क ना वापस।
इसलिए sun protection, sun protection, sun protection is the main medicine treating, uh, acne pigmentation. तो ये सिंपल सिंपल चीज़ें हैं लगाने वाली। खाने में बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट है।
राइट।
अभी, अ, ट्रानेक्सामिक एसिड नाम का एक, अ, ये मेडिसिन आ गया है, जिसमें वैस्कुलरिटी कंपोनेंट, अ, ये कम करने के लिए एंड पिगमेंट रिड्यूस करने के लिए ये इंग्रेडिएंट टॉपिकल है, इंजेक्टेबल है, अ, इंट्रालीजनल है, ओरल है, ये सारी चीज़ें यूज़ करते हैं।
मेडिसिन।
जैसे विटामिन सी ओरल भी है, ये सारी पिगमेंट रिड्यूस करने में या स्किन हेल्दी बेटर करने में। लेकिन, अ, tranexamic it has to be taken under doctor's dermatologist, uh, prescription and under his risk होते हैं, अ, clotting and all this thing, तो वो डॉक्टर के साथ।
prescription. उसके रिस्क्स भी होते हैं जो हमें देखने पड़ेगा।
तो ये हो गए टॉपिकल और ओरल में ट्रानेक्सामिक एंड एंटीऑक्सीडेंट ये यूज़ कर सकते हैं, विटामिन सी वगैरह।
राइट।
तो ये इम्पोर्टेंट, अ, चीज़ें हैं हमें प्रोटेक्शन एंड करेक्शन।
कुछ प्रोसीजर्स भी होते हैं जो हम यूज़ करते हैं, chemical peels हो, लेजर्स हो, क्यू स्विच एनडीआग लेजर हो, नैनो सेकेंड अभी यूज़ करते हैं, रिसेंट पिको सेकेंड लेजर्स अभी आया है।
यस, Yes, yes
How do these play a role? कब ये यूज़ करने चाहिए?
से करने चाहिए। डॉक्टर डिसाइड्स कि आपका pigmentation कितना है, कितने डीप तक है, आपको क्या, अ, जरूरी है। डर्मेटोलॉजिस्ट आपकी स्किन की पूरी तरह से जांच करता है, आपकी लाइफस्टाइल की, अ, ये देखता है, आपको धूप में कितना घूमना है, कितना प्रोटेक्शन ले सकते हो, कितने दिन के बाद आ सकते हो, आपको pigmentation क्यों कम करना है, कितने दिन में कम करना है, कैसे कम करना है, depending on that. That means, uh, proper examination, proper, uh, discussion and proper planning किया तो 100% pigmentation हम कम कर सकते हैं, कम टाइम में भी कम कर सकते हैं।
It can. यस।
तो प्रॉपर डायग्नोसिस होना चाहिए, ये डर्मल है pigmentation epidermal है, कितना डीप है, उसके ऊपर फिर क्लिनिक में इन क्लिनिक ट्रीटमेंट रहती है।
राइट
उसमें इम्पॉर्टेंट सबसे कॉमन ट्रीटमेंट सभी जगह पे अवेलेबल रहती है, वो माइक्रोडर्म एब्रेजन है। उसके उसमें क्या होता है, स्किन का ऊपर का डेड स्किन है वो कम कर देता है, स्किन एक्सफोलिएट होता है, तो जो कुछ मलम लगाएंगे वो मलम अंदर तक भी जाएगा और स्किन थोड़ी सी लुमिनस हो जाती है, थोड़ा सा ग्लो आने की चांसेस।
right right.
वहाँ हाइड्रेशन भी करते हैं, मॉइस्चराइज़र भी लगाते हैं, तो it makes your skin look better. कुछ पैक्स लगाते हैं तो स्किन को रीजनरेट और रिजुविनेट होती है। अभी हाइड्रा फेशियल आ गया है, ये सारे ऊपर ऊपर की स्किन को ट्रीट करने वाली ट्रीटमेंट है। दूसरा है केमिकल पील। केमिकल पील में alpha hydroxy, beta hydroxy peel या बाकी के बहुत सारे पिगमेंट रिड्यूसिंग क्रीम पील्स आते हैं। ये सारे इसमें सबसे इंपॉर्टेंट रहता है स्किन को एक्सफोलिएट करना, स्किन को डेड स्किन या डल स्किन को निकालना और अंदर से नई न्यू वाइब्रेंट स्किन लाना।
राइट
और वो लाते समय सबसे इंपॉर्टेंट है सुपरफिशियल पील ही इंडियन स्किन को बहुत अच्छी टॉलरेट होती है।
hmm hmm
डीप पील इंडियन स्किन में रेयरली किए जाते हैं एंड साइड इफेक्ट होते हैं, प्रोटेक्शन भी उतना आ, हम ले नहीं सकते, उतनी स्किन की प्रिपरेशन भी नहीं होती।
use उसके साइड इफेक्ट्स भी होते हैं, बर्न्स। राइट
बहुत सारे लोग प्रिपरेशन करके ये थोड़ा सा सुपरफिशियल या मीडियम डेप्थ पील कर सकते हैं कुछ लोगों में।
करेक्ट
तो ये स्किन रिजुविनेट भी करती है एंड स्किन का pigmentation भी कम करने में मदद करती है। तो exfoliation is the main thing. या सैलिसिलिक जैसे acne को भी कम करते हैं और एक्सफोलिएशन भी आ, करते हैं।
एक्सफोलिएशन भी करते
ऐसे ये केमिकल पील है। थर्ड इंपॉर्टेंट थिंग है कि लाइट एंड लेजर्स, इसमें आईपीएल रहता है, उसमें स्किन रिजुविनेशन भी होता है, पिगमेंट रिड्यूस भी होता है, रिजुविनेशन भी होता है। तो रीजनरेशन, रिजुविनेशन, कोलेजन स्टिमुलेशन होता है।
हैं। हम्म
ये कोलेजन स्टिमुलेशन और ये इसकी वजह से स्किन अंदर से ग्लो होना भी चालू हो जाती है pigmentation के कम होने के साथ भी।
चार
दूसरा चीज है पिगमेंट स्पेसिफिक, अ, ये उसके पहले कुछ सुपरफिशियल जैसे केमिकल पील काम करते हैं वैसे सुपरफिशियल आरबीएम या laser, सुपरफिशियल कूल पील या superficial fractional CO two peel हम करके स्किन रीजनरेट और, अ, रिजुविनेट कर सकते हैं।
CO2
थोड़ा सा, अ, pigmentation भी उससे रिड्यूस होता है। उसके बाद पिगमेंट स्पेसिफिक लेज़र रहते हैं, वो है क्यूस्विच एनडीएग लेज़र या, अ, पीको लेज़र करके है। उसमें क्यूस्विच एनडीएग लेज़र में नैनो सेकंड, अ, रहता है, यानी जो लेज़र एनर्जी काला कलर एब्सॉर्ब करता है 1064 हो, अ, तो नैनोमीटर वाली, ये काला कलर सेफली इंडियन स्किन में एब्सॉर्ब करती है।
right, nanometer
तो ये जो एनर्जी है ये सेकंड के 10 लाख, अ, भाग वाले इसमें, यानी one upon ten lakhs millionth of seconds में ये एनर्जी वहाँ दी जाती है।
ten raise to yes,
इतनी फास्ट एनर्जी दी जाती है, इसलिए लैटरल डैमेज न हो के सिर्फ पिगमेंट ब्रेक होता है, सिर्फ मेलानिन एब्सॉर्ब करता है और ये, अ, फोटो एकॉस्टिकली ये हो जाता है, डिस्ट्रॉय होता है, और फिर बॉडी की इम्यून सिस्टम इसे ये करके वो मेलानिन पिगमेंट कम होता है, स्किन टोनिंग होता है, टैनिंग कम होता है।
करेक्ट, डिस्ट्रॉय होता है pigment,
तो this is one of the best technology what is 1 millionth of second. लेकिन अभी साइंस जैसे, अ, एडवांस हो रहा है वैसे अभी पीको लेजर आ गए। पीको लेजर एक सेकंड के बिलियंथ ऑफ पार्ट, यानी 100 करोड़ पार्ट वाला सेकंड का 100 करोड़ पार्ट वाले इसमें वो एनर्जी जाती है, तो वो और powerful, deep, safe, effective treatment.
बिलियन, yes, yes,
इसमें सब में है कि मेलानोसाइट जो मेलानिन पिगमेंट बनाते हैं वो पिगमेंट को ब्रेक करना या मेलानोसाइट के डेंड्राइट्स है उसको थोड़ी क्षति पहुंचाना। This is the main, uh, thing what is, uh, there.
right.
तो ये common medical line of treatment है।
So we have seen acne के बाद जो pigmentation होता है वो क्यों होता है, क्या फैक्टर्स से, अ, ये pigmentation डिसाइड हो सकता है, बढ़ किससे सकता है, कम किससे हो सकता है, और अगर हो भी गया तो ट्रीट करने के ऑप्शंस क्या-क्या है। एज कंक्लूडिंग रिमार्क्स, जो पेशेंट जिनको acne है या acne marks है और जो बहुत स्ट्रेस्ड रहते हैं, उनको आप क्या कहना चाहोगे?
पहले acne को ये करना बंद करो, स्क्वीज करना बंद करो, हैंडल करना बंद करो। Acne को राइट टाइम राइट वे से डॉक्टर की सलाह से कर दिया तो pigmentation या स्कारिंग होने के चांसेस कम है, या pigmentation स्कारिंग हो भी गया है तो वो pigmentation और स्कारिंग कम जल्दी हो सकता है। And you can gain your confidence back, you can get your, uh, good skin back. ये सारी स्किन और ये अच्छा ग्लो आपको मिल सकता है, बट राइट टाइम पे करना चाहिए। सबसे इंपॉर्टेंट थिंग है स्ट्रेस कम करो। इट इज होलिस्टिक अप्रोच रहता है। डाइटरी, uh, थिंग्स भी है, uh, junk food, high sugary food, then, uh, chocolates या फ्राइड फूड, ये सारी चीज़ें हमें कम करनी है। Healthy diet, green leafy vegetables, fruits, dry fruits, ये सारी चीज़ें करनी है। एक्सरसाइज करना है और इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीना। जितना हाइड्रेटेड स्किन होगी उतनी स्किन अच्छी रहेगी। ड्राई स्किन देखो, कभी रूखी सूखी स्किन कभी भी ग्लो नहीं रहती।
Yes.
Lifestyle management is important. Stress को कम करना, योगा करो, मेडिटेशन करो, माइंडफुलनेस करो, देन स्पोर्ट्स खेलो। खेलना जरूरी है, मोबाइल पे खेलना जरूरी नहीं है, लेकिन खुद बाहर जाके ग्राउंड पे खेलना या बाहर घूमना, अ, सुबह जल्दी उठना, रात को जल्दी सोना। अभी आप जैसे बच्चों में रात को जल्दी सो बोले तो 2 बजे 3 बजने के बाद सोते हो, सुबह 9 बजे के बाद बहुत सारे बच्चे उठते हैं। तो ऐसा नहीं है, जल्दी सो जाओ, जल्दी उठो, जल्दी दिन चालू करो, ये सब कुछ होगा। और जैसे मैंने पहले ही बताया कि protection, protection, protection.
Right.
So protection ले लिया सनस्क्रीन से, फिजिकल सनस्क्रीन से, धूप से बच गए, हाथ से नहीं फोड़ा, तो ये प्रोटेक्शन कर दिया तो ट्रीट, ट्रीट, ट्रीट करने की जरूरत नहीं है। So protection, protection, protection.
Hmm.
So no treatment, no treatment, no need of treatment, acne ही कंट्रोल हो जाएँगे।
Correct.
लेकिन जब भी कभी हो तो don't lose your confidence, there is a ray of hope. कुछ भी नहीं है प्रॉब्लम, बहुत बढ़िया ट्रीटमेंट आई है, बहुत बढ़िया ट्रीटमेंट करके you can gain your confidence immediately. तो निराश नहीं होना, acne कितने भी हो निराश नहीं होना है, हम उसे कंट्रोल कर सकते हैं, pigmentation को कंट्रोल कर सकते हैं, स्कार प्रिवेंट कर सकते हैं, ये सारी चीजें पॉसिबल है।
But when when you decide मुझे ये कम करना है, I will take little pains. ये Acne का इतना पेन, इसके स्कार का, pigmentation का, Acne का जो इमोशनल पेन है, उससे बेहतर सुबह का एक मिनट, रात का एक मिनट आपको आपके स्किन के लिए देना है। Cleansing, moisturizing, sunscreen, proper diet, हंसो, खेलो, मजा करो, एंजॉय करो। नथिंग आपकी Acne स्ट्रेस से बढ़ने वाली है। I know हमारे टाइम में जितना स्ट्रेस था उससे कितना तो ज़्यादा स्ट्रेस एंड कितना तो ज़्यादा कंपटीशन आपके ज़माने के लड़कों में, लड़कियों में है। लेकिन इसका मतलब ऐसे नहीं है। आप lifestyle अच्छी बनाओ, हैप्पी रहो, then there is no need to take stress. Exercise नहीं करोगे, जंक फूड सिर्फ खाओगे, then things will become difficult. हाँ, कभी तो एक्सरसाइज ना करो, उसमें कुछ ये नहीं है। हफ्ते में एक दिन ना करो, दो दिन ना करो, हफ्ते में पंद्रह दिन में एक आधा दूसरा दिन जंक फूड खाओ, बट लिमिटेशन में।
Thank you, thank you so much sir, thank you for all the information, बहुत ही हेल्पफुल हुए हो। हम और ऐसे वीडियोस आपके पास लाते रहेंगे और डिस्कशंस करते रहेंगे। So friends, thank you so much tune in करने के लिए, हमारे इस वीडियो एंड तक देखने के लिए। I hope आपको ये हेल्पफुल हुआ हो। कमेंट्स में ज़रूर आपको और कौन से कौन से टॉपिक्स पे वीडियोस चाहिए, कौन से टॉपिक्स पे डिस्कशन चाहिए, आपके स्पेसिफिक सवाल कुछ है तो ज़रूर कमेंट्स में डालिए, हम उसको आंसर करेंगे, हम वो टॉपिक नेक्स्ट हमारे वीडियो के लिए लेंगे। Thank you and have a nice day.
Thank you.